आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Diethyl ether किस लिए यूज़ होता है, इस क्वेश्चन में हमसे ये पूछा है, ठीक है। तो पहले तो हम ये देखते हैं Diethyl ether होता क्या है। Diethyl ether एक सिंपलेस्ट ईथर होता है, फॉर्मूला होता है इसका C H three C H two O C H two C H three, right. ये क्या होता है, ये एक colourless highly volatile flammable liquid होता है और इसको कॉमनली यूज़ किया जाता है सॉल्वेंट की तरह लेबोरेटरीज में और कुछ इंजन्स में, बेसिकली वैक्सेस के लिए या फिर फैट्स, ऑयल्स, परफ्यूम्स और गम्स के लिए। ओके, ये माइल्डली इरिटेटिंग होता है। ओके, माइल्डली इरिटेटिंग किसके लिए? स्किन के लिए और म्यूकस मेम्ब्रेन्स के लिए, ठीक है। और ये क्या होता है, ये क्योंकि कलरलेस क्लियर लिक्विड होता है तो ये यूज़ किया जाता है एनेस्थेटिक ओडोर के लिए भी। ओके, ये एनेस्थेटिक ओडोर के लिए भी काम आता है क्योंकि ये Diethyl ether जो है वो हाई एक्वस सॉल्युबिलिटी होती है इसकी compare to other aesthetic ether से, तो ये क्या होता है, स्वीट स्मेलिंग भी होता है और साथ साथ इनहेलेशन इंडक्शन के लिए भी यूज़ किया जाता है। पर ये क्या होता है, बहुत ही स्लो होता है और इसके रिस्क भी थोड़े कम होते हैं, तो इसलिए इसे एनेस्थेटिक के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। और क्या होता है, और इसको रेफ्रिजरेंट के लिए भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। मतलब या तो नॉर्मली इसको यूज़ कर लेते हैं या फिर ब्लेंड करते हैं इसको अमोनिया के साथ, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ या फिर ब्यूटेन के साथ, और इसको रेफ्रिजरेशन के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब हम ऑप्शंस में देखते हैं। फर्स्ट है एनेस्थेटिक। एनेस्थेटिक तो हम बोल ही रहे हैं, राइट, तो ये तो पॉसिबल है। सॉल्वेंट, यस सॉल्वेंट यूज़ होता है wax, fat, oil, perfume, gums में, राइट। Diethyl ether का रेफ्रिजरेंट यस यूज़ होता है, या तो ये सिंगली यूज़ होता है या तो फिर N H three C O two butane के साथ मिक्स करके यूज़ होता है। ऑल यस, जब सबके सब पॉसिबल है तो ऑल तो ऑप्शन हो सकता है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ, फोर, राइट।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।